नमस्कार दोस्तों आज हम सीखेंगे लेजर जेट प्रेंटर का M1136 MFP का कार्टेज को रिपेयर करना और अगर कार्टेज कोई पार्ट से खराब हो गया है या उसे बदलना चाहते हैं तो उसे निकाल कर वैसे ही लगा दीजे जैसे पहले लगाता है अगर आपकी प्रेंटर की इंक भी खतम हो गई है तो उसे डाल सकते हैं इसके बाद आपका प्रेंटर सही प्रेंट करने लगेगा और एक बात अगर आपका प्रेंटर और कोई है तो उसका कार्टेज M1136 के कार्टेज से मिलता जुलता है तो उसे ऐसे खोले आपका काम बन ज आएगा चलिए देख लेते हैं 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 आएगा चलिए आएगा चलिए आएगा हैं आएगा चालिए देख लेते हैं